जब मुझे लेकर के गए गयर कानूनी तरीके से 13 दिन तक रखा पहले ही दिन बिना कुछ पूछे हुए उन्होंने मुझे बुलाया घेर पुलिस थी उन्होंने मुझे बुलाए खरके जो पीटना शुरू किया इतना चोड़ा बयल्ट रहता है एक यहाद में देपल प्टत रहता है और उस वैल्ट से मारते हैं कि एक बेल्ट अगर आपकी हाँत में पढ़ता है तो ऐसा पूरा सूच के चला आता है, आप अगर दूसरा बैल जहल पाएगे, तो आपके हाथ हड़ जाएगे, ये जो बैल्द मारते थी, पूरा नर्वस सिस्टम धीला पड़ जाता था, सुन पड़ जाते थी, और ये देन और रात भीटते थी, मैं आपके सामने अपनी पीडा नहीं विता रही हूँ, लेकिन इतना चेह रही हूँ कि और कोई बहनाज के बाद कभी भी इस पीडा का सामदा नहीं कर सके। मारे हाथों को उसमें डूबोते थे, जमीन पर कुटवाते थे, जिसने वो थोड़े मुलाइन होते थे एक आतगंडे में और फिर पिटना शुरू करते थे। मुझे नहीं पता था, इसका कारण क्या है, क्यों मुझे पीडा जा रहा है। उसका कारण सिर्फ इतना था, जो मुझे बाद में पता चला, कि वो कहलवाना चाहते थे, तुमने एक बिसफोड किया है, और मुस्लिमों को मारा है।